तो अब आज हेडिंग लगाओ मिसेल, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम के अंदर एज इट इज मिसेल क्या भी आता है। पूरे चैप्टर में इसका एक क्वेश्चन अलग से भी बनता है, पूरे चैप्टर हो सकता है थ्री फोर मार्क्स का हो, तो ये थ्री फोर मार्क्स का क्वेश्चन एज इट इज यहाँ से आ जाएगा, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान रखना। हालांकि मैं पूरा एक वीडियो बनाने वाला हूँ जिसके अंदर कौन सा चैप्टर कितने मार्क्स का है वो आपको बता दूंगा, लेकिन फिर भी ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, आप हेडिंग लगाओ और जैसे मैं नोट्स बनवा रहा हूँ वैसे वैसे नोट्स आप बनाते जाओ। जैसे कि सबसे पहले एग्जाम में आ जाए कि मिसेल क्या है, अगर डेफिनेशन आ जाए तो आपको डेफिनेशन लिखनी है। ये मैंने पहले पहले डेफिनेशन की बात करता हूँ, नीचे लिखिए, ठीक है। पहले डेफिनेशन की बात करते हैं अपन, देखो ये रही, ठीक है। लेकिन डेफिनेशन पहले क्या है समझ में नहीं आएगी इसको समझे बिना, इसलिए वो आप समझ रहे होंगे। तो सबसे पहले इसका मीनिंग ये है कि मिसेल है क्या, तो साबुन और अपमार्जक जो अपन ने पिछले वीडियो में पढ़ा था, सोप एंड डिटर्जेंट, तो साबुन एवं अपमार्जक के द्वारा जो सफाई की क्रिया की जाती है, यानी कि साबुन एवं अपमार्जक के द्वारा सफाई की क्रिया मिसेल बनाकर ही की जाती है। वो एक मिसेल बनाई जाती है, बनाऊंगा डायग्राम ही बनाएंगे अपन मिसेल का, तो वो एक मिसेल बना के ही साबुन और डिटर्जेंट का यूज़ किया जाता है, तभी कपड़ों से मैल कटता है, ठीक है, सफाई होती है, क्लीनिंग। अब मैं बात करूं, कहने का मतलब है कि the cleaning work is done by soap and detergent by micelle formation. जब तक मिसेल फॉर्मेशन नहीं बनेगा कपड़ों से मैल नहीं कटेगा, यानी सफाई नहीं होगी। दूसरा, सर्वप्रथम अब स्टार्ट हो गए अपन, अब अपन मिसेल को शुरू कर दिया, पढ़ना स्टार्ट कर दिया है कि क्या कैसे कैसे मिसेल बनेगा और कैसे कपड़ों से मैल अलग होता चला जाएगा, समझ पा रहे हो, ठीक है। मतलब कपड़ों में चिकनाई वगैरह होती है जो मैल, वो कैसे हटेगा। तो सबसे पहले सोडियम स्टेरेट जैसे साबुन के अणुओं का जल में आयनन होता है। सोडियम स्टेरेट सीधा याद करना है ओनली फॉर। सबसे पहले क्या होता है कि सोडियम स्टेरेट जो साबुन के अणु होते हैं उनका जल में आयनन होता है, मतलब कि firstly soap molecules like sodium stearate are in ionized in water. समझ पा रहे हो, आयन तो आप जानते हैं कि दो आयन पॉजिटिव और नेगेटिव, ओके। फिर यहाँ पर बात आई, ये पूरा प्रोसीजर आपको लर्न करना पड़ेगा, ठीक है। सी सत्रह एच पैंतीस C O N A, after reaction वापस सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ, लेकिन negative charge plus N A plus, यहाँ तो नेगेटिव यहाँ पॉजिटिव, बीच में प्लस लग जाएगा। याद करने की टेक्निक बता रहा हूँ, सीधे सीधे याद करना पड़ेगा, ठीक है। इसे इस प्रकार भी लिखा जा सकता है हालांकि, ठीक है। तो ये तो रिएक्शन देख लिया आपने, it is can also write write is, यहाँ पर अपन इसको आर भी कंक्लूड कर सकते हैं, आर का मतलब हाइड्रोकार्बन होता है यहाँ पर, तो आर भी ले सकते हैं, तो यहाँ पर भी आर ले लिया, बाकी सेम ही, यानी कि सी सत्रह एस पैंतीस की जगह अपन आर ले लिया, तो इसको इस प्रकार भी लिखा जा सकता है। ये भी आप एग्जाम में लिख के आ जाना।
दूसरा फिर अब देखो, ये एक डायग्राम बनाया है मैंने, ये डायग्राम नहीं, ये पूंछ है, समझ पा रहे हो? ये एक पूंछ है किसकी, जहां ये ऐसा, ऐसा मान लो कपड़े के ऊपर जो मेल बनेगा, ठीक है, मेल हटेगा, उसके लिए प्रोसेस शुरू कर दिए अपन ने। तो ये एक पूंछ बनेगी सबसे पहले। पूंछ का मतलब है जैसे कपड़ा यहाँ पर अपन धो रहे हैं तो यहाँ पर क्या है कि एक पूंछ सी बन जाएगी, जैसे आधा यहाँ से लेके यहाँ, जैसे आपने साबुन लगाई है तो यहाँ से लेके और कपड़े जहाँ तक वो पानी थोड़ा सा फैला वहाँ तक एक पूंछ बन जाती है। तो ये वो वाली पूंछ है। उस पूंछ के दो मुंह होते हैं। पूंछ के कितने मुंह होते हैं? दो मुंह होते हैं। एक पहला मुंह हाइड्रोकार्बन मुंह होता है। हाइड्रोकार्बन का मुंह होता है जो जल विरोधी होता है, मतलब जल का ओपोज करता है, विरोध करता है। एक होता है ध्रुवीय भाग, ये जल को अपने ओर खींचता है, जल स्नेही होता है। तो मेरी बात सुनना, यानी कि हिंदी में ये रहा, एक तो हाइड्रोकार्बन पार्ट होता है, एक पोलर पार्ट होता है। जो हाइड्रोकार्बन पार्ट होता है उसको बोलते हैं हाइड्रोफोबिक, ये लिखा नहीं मैंने, तो ये जो ब्रैकेट में लिखी हुई चीज़ है आपको भी लिखना, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को भी। तो ये वाली यहाँ जो ब्रैकेट में लिखना आपको मैं ऊपर लिख रहा हूँ। एक तो होता है हाइड्रोफोबिक, ये तो होगा आपका हाइड्रोफोबिक, यहाँ ब्रैकेट बना के लिखना नीचे, और यहाँ पर इंग्लिश वाला ब्रैकेट बना के लिखना हाइड्रोफिलिक, हाइड्रोफिलिक। देखो मैं एक बात बताऊं, F P H I double L I C A, ठीक है, हाइड्रोफोबिया, भाई फोबिक या फोबिया, फोबिया का मतलब डर, जिसको पानी से डर लगे, मतलब जो पानी से, पानी का ओपोज करता हो, विरोध करता हो, वो हाइड्रोफोबिक, और दूसरे वाला हाइड्रोफिलिक जो पानी को चाहता हो। तो ये दो मुंह इसके होते हैं, हाइड्रोकार्बन और जल विरोधी होता है और वो जल नहीं होता है जो सी ओ ओ नेगेटिव वाला, ये वाला, ठीक है। ये आपको एज इट इज लर्न करना है। अब यहां तक ये अपन शुरू हो गए, मिसेल बना रहे हैं अपन। मिसेल अब डेफिनेशन कैसे बनेगी कि ये भाग, कौन से भाग, हाइड्रोकार्बन भाग और ध्रुवीय भाग, समझ पा रहे हो, दीज पार्ट्स कौन कौन से, हाइड्रोकार्बन पार्ट और पोलर पार्ट, इस प्रकार से व्यवस्थित होते हैं कि are arranged such that hydrocarbon part is inward and negatively charged, polar end is outward, it is called micelle, it is called micelle. ये इंग्लिश में नहीं दिख रहा हो तो यहाँ पर कॉल्ड मिसेल लिखा, इट इज कॉल्ड मिसेल। वापस बता दूं, बहुत इजी है कि ये भाग इस प्रकार से अरेंज किए हुए रहते हैं, व्यवस्थित होते हैं कि जो हाइड्रोकार्बन भाग है, जो हाइड्रोकार्बन पार्ट है ये वाला, वो तो अंदर, देखो ये ऐसा मान लो कि यहाँ पर साबुन लगा है तो ये अंदर की तरफ है, वो बाहर वाला मुंह जब जैसे आप साबुन मारेंगे तो लास्ट में जो मेल कट के जाएगा, तो हाइड्रोकार्बन का भाग अंदर प्लस नेगेटिव। देखो अपन ने एक बात करी थी कि वो जल में आयनन होता है, मतलब कि जल में आयोनाइज्ड होता है, तो कौन कौन सा आयोनाइज होंगे, या तो नेगेटिव या पॉजिटिव। तो यहां पर ये नेगेटिव आयन होगा, जो हाइड्रोकार्बन वाला भाग होगा ना वो अंदर होगा, यानी इनवर्ट, इनवर्ट होगा यानी कि अंदर होगा, ठीक है, इनवर्ट होगा, और ऋणावेशित होगा यानी कि नेगेटिव होगा। ये बात समझ में आ गई। अब बात आती है ध्रुवीय भाग की। तो ध्रुवीय भाग जो है वो ध्रुवीय भाग बाहर की तरफ होगा, भाई ये अंदर होगा तो बाहर की तरफ होगा, ठीक है, बाहर की तरफ होता है बस, इसलिए जो बाहर की तरफ होगा, इधर देख लो, polar end is outward, is it is called micelle, इसे हम मिसेल कहते हैं। ये अगर वन मार्क्स में डेफिनेशन पूछे तो आपको जो मैंने बॉक्स में बंद किए ये वाली डेफिनेशन आपको उतार के आना है, ठीक है। तो बहुत इजी, अभी कंटिन्यू लिखना है, अभी इसके आगे और नीचे लिखना शुरू करना है आपको, लेकिन अपने पास स्पेस नहीं है इसलिए मैं इन दोनों को रफ करूंगा, लेकिन आपको इसके नीचे कंटिन्यू लिखते रहना है, ठीक है। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों वाले लैंग्वेज वाले बच्चे इस मिसेल का स्ट्रक्चर बनाओ। ये किसकी संरचना है? ये मिसेल की संरचना है पूरी। करना क्या है, ये जो बाहर जो गोले जैसे बने हुए ना, ये तो इसके ध्रुवीय भाग यानी कि पोलर पार्ट, और जो अंदर मुड़े मुड़े से पार्ट है ना, यहाँ से जो पूंछ आ रही है, यहाँ से मैंने एरो बनाया है, ये जल विरोधी हाइड्रोकार्बन पूंछ बोलते हैं इसको, या फिर जल विरोधी हाइड्रोकार्बन भाग है ये, यानी हाइड्रोफोबिक हाइड्रोकार्बन पार्ट, ये तो हाइड्रोफोबिक है। और ये जो गोले बने हुए लास्ट कोनों पे, लास्ट मुंह पे जहां पूंछ जाके खत्म होती है, ये है ध्रुवीय भाग जो जल से नहीं होते, यानी कि पोलर एंड हाइड्रोफिलिक। अब मेरी बात सुनना, एग्जाम में अगर मिसेल का स्ट्रक्चर पूछे वन मार्क्स में कि मिसेल की संरचना बनाइए, स्ट्रक्चर ऑफ मिसेल, तो आपको ये इतना सा बनाना है, ये नाम लिख देना है दो, ठीक है, ये जरूर ध्यान रखना। तो ये जितने भी ये बने हुए ये पूंछ है, और यहाँ पर ऐसा मान लो कि मेल जो होता है ना, मेल जो गंदगी होती है कपड़ों की, वो यहाँ आके स्टोर होती है, जो चिकना पार्ट है जो भी है व्हाट वो यहाँ आके इकट्ठी होती है, और ये इसकी पूंछ है, ठीक है। ये एक मिसेल का स्ट्रक्चर है जो एग्जाम वन मार्क्स में कराया तो आप कैसे बना के, तो ध्यान रखना आज का कंप्लीट वीडियो एक ही टॉपिक पर है, वह मिसेल। आपको एक ही पेज में लाइन वाइज उतारते रहना, कहने का मतलब एक पेज की जरूरत नहीं है, लेकिन नेक्स्ट पेज भी उतारो तो ये टॉपिक एक ही है, ठीक है। मिसेल का स्ट्रक्चर पढ़ लिया, अब मिसेल कैसे बनता है वो पूरा प्रोसेस पढ़ रहे हैं अपन, कि अधिकांश गंदगी तेल की बूंद, चिकनाई आदि जल में अघुलनशील होती है, आपको पता है भाई, तेल वगैरह है, है ना, ऑयल ड्रॉप मान लो, चाहे आप कुछ और भी इम्प्योरिटी जो चिकनाई वगैरह होती है वो आपको पता है पानी में नहीं घुलती, पानी में नहीं मिलती, लेकिन उसका जो हाइड्रोकार्बन पार्ट है ना वो घुलता है। और अपन ने अभी बात करी थी जब मिसेल स्ट्रक्चर बनाया था तो जो लास्ट वाला जो सर्कल जैसा गोला जो था वो तो था अपना ध्रुवीय पार्ट, पोलर पार्ट, और जो ये पूंछ बन रही थी वो है हाइड्रोकार्बन पार्ट। तो हाइड्रोकार्बन जो पार्ट है वो पानी में मिलता है, मेल चिकनाई तो नहीं मिलती, लेकिन साबुन और अपमार्जक के अंदर, मैंने सोप एंड डिटर्जेंट के अंदर हाइड्रोकार्बन पार्ट होता है और वो पानी में मिलता है, और वो पानी में मिलता है, ध्यान रखना कि most of the impurities like oil drop etcetera are insoluble in water but soluble in hydrocarbon. Okay, next, अब ये अगर पानी में, मेरी प्रोसेस मैं भी याद करा दूंगा आपको पूरी पूरी मिसाल एक, एक साथ याद हो जाएगी। पानी मिलता है कौन? हाइड्रोकार्बन, चिकनाई तेल नहीं मिलता। साबुन के द्वारा सफाई की क्रिया में चिकनाई के चारों, जैसे अपन साबुन यूज करेंगे उस कपड़े पे, तो उसके चारों ओर साबुन के द्वारा सफाई की क्रिया में चिकनाई के चारों तरफ साबुन के अणु मिसेल बना लेते हैं। अब जैसे ही जहां पर आपने साबुन यूज की, सोप यूज किया, उसके चारों ओर मिसेल बन जाएगी एक, किसकी, उस मेल की, उस क्रिया की, सॉरी उस चिकनाई की, यानी कि cleaning by soap, soap molecules from micelles around impurity, right. अब होगा क्या, अब अपन ने जो डायग्राम बनाया था इसका, तो ये वाला पार्ट तो है जो पानी को चाहता है, और ये जो हाइड्रोकार्बन वाला पार्ट है ये पानी को नहीं चाहता। तो सुनना, इसमें जल विरोधी हाइड्रोकार्बन भाग कौन सा, ये वाला जो जल का अपोज करता है, यानी कि in this hydrophobic hydrocarbon part attracts impurity, वो क्या करेगा, वो चिकनाई को आकर्षित करेगा, अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा। आकर्षित मतलब अपनी ओर खींचना, आकर्षित करना। तथा जो जल स्नेही पार्ट है, जल स्नेही पार्ट कौन सा है, ये ध्रुवीय पार्ट, जल स्नेही ध्रुवीय बाहर की तरफ निकलता रहता है, और ये है ना, ये अपनी ओर पानी को खींचेगा, मतलब जो, जो भी इंप्योरिटीज होगी ये अपनी इंप्योरिटीज को खींचेगा, पानी को खींचेगा, तो वो बाहर निकलता रहता है। कौन, ऐसा मान लो कि मैल, गंदगी, सफाई बाहर निकलती रहती है, ठीक है। इस प्रकार हाँ, वो कहा कि जल स्नेही ध्रुवीय भाग बाहर की तरफ निकलता रहता है, ये अपनी ओर मैल को खींचता है और वो खींच के बाहर ले जाता है। समझ पा रहे, सफाई हो रही है। देखो यहाँ तो क्या हो रहा है, यहाँ तो गंदगी इकट्ठी हो रही है और फिर वो अपनी ओर खींच रहा है, तो वो लास्ट कोना है भाई, कपड़े का लास्ट, लास्ट ही लास्ट है वो, तो वहां से मैल बाहर की तरफ जा रहा है, गंदगी या क्लीनिंग हो रही है, ठीक है। इम्प्योरिटी अट्रैक्ट हो गया, हाँ, attracts impurity and hydrophilic polar part is outward, वो बाहर कर देता है। Okay, then so impurity is surrounded and micelle is formed. इस प्रकार चिकनाई के चारों ओर, चिकनाई को चारों ओर घेर कर एक मिसेल बन जाता है, जो अपने स्ट्रक्चर बनाया था चारों तरफ से, ठीक है, वैसा मिसेल बन जाता है। बाहरी सिरे पर उपस्थित, बाहरी सिरे पर कौन सा भाग उपस्थित, पोलर यानी ध्रुवीय, तो बाहरी सिरे पर उपस्थित ध्रुवीय सिरे जल से आकर्षित होते हैं और संपूर्ण चिकनाई जल में स्थित, जल में खींच जाती है। वो पूरी चिकनाई को, पानी को खींचता है, तो जहां अपने गोला बनाया था वहां पर आके मैल इकट्ठा हो जाता है और बाहर निकल जाता है। यानी कि polar end present at outer ends are attract by water and whole impurity is pulled in water. तो इस तरीके से पूरा मेल निकल जाता है। अगर पूरा 4 मार्क्स में मिसेल आ जाए तो आपको आज का वीडियो पूरा का पूरा एग्जाम के अंदर उतार के आना है। समझ में आ गई? ओके, ठीक है। तो अब एक नोट और लिख लो आप छोटा सा, ये काम आएगा आपके अलग से। क्वेश्चन भी मैंने लिख दिया है, एग्जाम में क्वेश्चन कैसा आएगा कि मिसेल कैसे बनते हैं क्रियाविधि भी लिखिए या फिर क्रियाविधि भी दें, तो आज का वीडियो कंप्लीट, उसके अंदर आंसर आपको लिख के आना है, यानी कि how micelles are formed, right mechanism also. ये क्वेश्चन नंबर 35 बुक के पीछे, ओरिजिनल बुक के पीछे वाला क्वेश्चन है। नोट क्या था कि सभी मिसेल ऋणावेशित होते हैं। मैंने आपको कहा था कि ये आयनित हो जाते हैं, आयोनाइज्ड हो जाते हैं। आयोनाइज्ड का मतलब उनमें एक चार्ज आ जाता है, वो कौन सा होगा, नेगेटिव चार्ज। तो सारे के सारे all micelles are negatively change charge, इसका मतलब ये इक्वली चार्ज होते हैं, इसको तभी बोलते हैं कि समान आवेशित होते हैं ये, ठीक है। अतः अवक्षेपित नहीं होते, क्योंकि चार्ज माइनस तो अवक्षेपित होंगे कैसे। तो इस प्रकार जब गंदे कपड़े को साबुन लगाने के बाद पानी में डालकर निकाला जाता है तो गंदगी कपड़े से बाहर पानी में आ जाती है। सिंपल है, ये नोट बहुत काम आएगा। इससे ये भी आप लास्ट के अंदर मिसेल पूरा लिखो, जहां आंसर लास्ट में ये भी 2 लाइन 3 लाइन लिख के आना, एक ऑथेंटिक जबरदस्त आंसर बनता है। 3 से 4 मार्क्स आपके पूरे डिट्टो आ जाएंगे। डायग्राम भी बना के आ जाना, ठीक है, जो मैंने बनाया था आपके लिए, एक ही डायग्राम इसमें। All micelles are negatively charged so that, uh, so they do not participate precipitate. That's why when dirty clothes are treated with soap and then dripped in water, whole impurity of cloth comes out in water. पूरी की पूरी गंदगी पानी में, पानी के साथ या पानी में बाहर आ जाती है। तो एक सिंपल सा ही नोट भी आपको उतारना है, और मिसेल से रिलेटेड कोई भी दुनिया का क्वेश्चन आपके अब नहीं कटेगा, ठीक है। यहाँ आपके फुल से फुल मार्क्स आ जाएंगे। तो इस तरीके से ओवरऑल आपका पांचवा चैप्टर भी आज कंप्लीट।